साथियों, हमारी सरकार देश में ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की नई संस्कृति विकसित करने में जुटी है। इसके लिए देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास, कनेक्टिविटी के विकास पर बल, ये हमारी प्राथमिकताएं हैं। सूरत तो देश के उन शहरों में है जहां विश्व की सबसे तेजी से विकसित हो रही हमारी अर्थव्यवस्था में चार चांद लगाता है। हाल में आई एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट के बारे में हर सुरती जानता है, लेकिन शायद देशवासियों को पता नहीं होगा। और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि आने वाले 10-15 वर्षों में दुनिया के सबसे तेजी से विकसित होने वाले टॉप 10 शहरों में, दुनिया के टॉप 10, ये सारे के सारे 10 हिंदुस्तान के हैं। और खुशी की बात है, इसमें भी सबसे टॉप पर, सबसे टॉप पर कौन है? सूरत को गर्व हो रहा है, सूरत को बधाई। यानी ये स्पष्ट है कि आने वाला समय सूरत का है, भारत के शहरों का है। ये सिर्फ भारत ही नहीं, पूरी दुनिया की आर्थिक गतिविधियों के सेंटर होने वाले हैं। यहां दुनिया भर से निवेश होने वाला है, व्यापार और कारोबार कई गुना बढ़ने वाला है। लाखों युवा साथियों को रोजगार के अवसर बनने वाले हैं। साथियों, जब दुनिया भारत के शहरों को लेकर इतनी आशावादी है, तो ये हमारा दायित्व है कि इन शहरों को वर्तमान के साथ-साथ भविष्य के लिए तैयार किए जाए। और ये भी सही है कि हमें सूरत को भविष्य के लिए तैयार करने का मतलब यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ की व्यवस्थाएं, यहाँ की शिक्षा, यहाँ का आरोग्य, ये सब तो है ही है। यहाँ के मानवी के मन को भी उस ऊंचाई पर ले जाना है।
और इसी सोच के साथ देश भर में हर प्रकार की कनेक्टिविटी को एक के बाद प्रोजेक्ट हम लगाए चले जा रहे हैं। सूरत का ये एयरपोर्ट अभी गुजरात का तीसरा बड़ा एयरपोर्ट यानी व्यस्त एयरपोर्ट बन गया है। आज से नए टर्मिनल का जो काम शुरू हुआ है, जब ये पूरा हो जाएगा तब यहां पर 1200 डोमेस्टिक और 600 इंटरनेशनल पैसेंजर को मैनेज करने की क्षमता तैयार होगी। इसका मतलब यह है कि एक दिन में 1800 यात्रिकों को यह एयरपोर्ट हैंडल कर पाएगा। सूरत एयरपोर्ट की क्षमता भी सालाना 4 लाख यात्री की है। जिस प्रकार के विस्तारीकरण का काम यहां हो रहा है, उसके बाद भविष्य में एयरपोर्ट की क्षमता बढ़कर के 4 लाख से 26 लाख यात्री से ज्यादा हो जाएगी। पैसेंजर के अलावा यहां के कार्गो कैपेसिटी भी बढ़ाने वाले हैं। यानी आने वाले समय में आप सभी को अपने व्यापार कारोबार के लिए देश विदेश में सुविधा होगी। बाहर से भी बिजनेस के लिए जो यहां व्यापारी आते हैं उनके समय की भी बचत होगी। साथियों, मुझे बताया गया है कि कुछ ही दिनों में यहां से शारजाह के लिए एयर india एक्सप्रेस की सीधी फ्लाइट भी शुरू होने वाली है। शुरुआत में ये सुविधा सप्ताह में 2 दिन होगी, लेकिन मार्च से इसको सप्ताह में 4 दिन किया जाना है। इस फ्लाइट से आप सभी को व्यापार की दृष्टि से भी बहुत मदद मिलने वाली है। इसके लिए भी मैं आपको बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, सरकार हवाई कनेक्टिविटी से पूरे देश को जोड़ने में जुटी है और इसके लिए बीते 3-4 वर्षों में तेज गति से काम किया गया है और इसी का परिणाम है कि 17 एयरपोर्ट्स को अपग्रेड एक्सपेंड किया जा चुका है और अनेक एयरपोर्ट में काम तेजी से चल रहा है। सरकार का लक्ष्य है कि अगले 4 वर्षों में देश भर के 50 ऐसे एयरपोर्ट्स को विकसित किया जाए जो या तो अभी सेवा में नहीं है या फिर बहुत कम उपयोग में लाए जा रहे हैं। साथियों, मेरा ये सपना, और ये सपना है कि हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई सफर कर सके।
इसके लिए ही उड़े देश का आम नागरिक यानी उड़ान योजना शुरू की गई। आज मुझे ये बताते हुए खुशी है कि उड़ान ने देश को दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ते एविएशन मार्केट में शामिल करने में बड़ी मदद की है। उड़ान योजना से देश के एविएशन सेक्टर में 12 लाख सीटें कम कीमत पर उपलब्ध हुई है। इस योजना के तहत देश भर में करीब 40 एयरपोर्ट देश के एविएशन मैप में जोड़े गए हैं। गुजरात में भी चार रूट्स पोरबंदर, मुंबई, कांडला, अहमदाबाद, केशोद, अहमदाबाद और पोरबंदर, अहमदाबाद को उड़ान एक और उड़ान दो के तहत कनेक्ट किया गया है। अब उड़ान तीन के जरिए भविष्य में सूरत सहित गुजरात के लगभग एक दर्जन छोटे और बड़े एयरपोर्ट्स को देश के अलग अलग शहरों से कनेक्ट किया जाएगा। इसमें साबरमती रिवर फ्रंट, शत्रुंजय डैम और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जैसे वाटर ड्रोम्स या वाटर एयरपोर्ट की संभावना वाले क्षेत्र भी शामिल है। जो लोग भावनगर जाना चाहे, पालीताना जी जाना चाहते हैं, तीर्थ यात्रा करना चाहते हैं, वो सी प्लेन से शत्रुंजय डैम से होकर के आसानी से पहुंच पाएंगे। यानी भविष्य में साबरमती रिवर फ्रंट से उड़कर विमान सरदार सरोवर डैम के पानी में उतरे, इसी तरह की परियोजना भी विचार हो रहा है। साथियों, एयर कनेक्टिविटी के साथ साथ ये भी ध्यान रखा जा रहा है कि पासपोर्ट के लिए लोगों को बड़े शहरों के चक्कर न लगाने पड़े। साल 2014 में देश में पासपोर्ट केंद्रों की कुल संख्या करीब 80 थी। सूरत के लोग याद रखेंगे, हमारे इतने बड़े देश में इतनी बड़ी जनसंख्या, आजादी के 60-65 साल के दरमियान हमारे देश में पासपोर्ट देने वाली ऑफिस 80 थी। कितनी? આપણે ગુજરાતી में બોલો, કેટલી? એસી, अस्सी। आपको खुशी होगी कि पिछले चार साल में जो हमने अभियान चलाया वो आंकड़ा अब 400 पार कर चुका है। कहां 80 और कहां 400।
बड़ा सोचना, ज्यादा करना, अच्छे ढंग से करना, समय पे करना। और गुजरात वाले तो जानते हैं मुझे। इसके अलावा एम पासपोर्ट सेवा मोबाइल ऐप जैसे माध्यम से पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना आसान हुआ है। ज्यादा संख्या में पासपोर्ट सेवा केंद्र खोलने और पासपोर्ट नियमों को सरल करने के कारण दूरी में और देरी दोनों में बहुत कमी आई है।